हो गया? Okay so good evening class good evening class energy कहाँ गई तुम लोग की? ठंडी लग रहा है? नहीं नहीं एनर्जी मत लूज करो। चलो क्लास <clears throat> तो लास्ट क्लास में हमारी बातें हुई थी सप्लाई को लेके। याद है? कुछ धुंधला धुंधला सा। कोई बताना चाहेगा क्या है सप्लाई? बोलो। ऑनलाइन वालों आप कमेंट करके बताओगे। कौन बताएगा कि सर what is supply?
Sir सप्लायर जो सप्लाई करता है गुड्स
हाँ बोलो। सप्लायर जो सप्लाई करता है गुड्स, वो क्या होती है?
कभी कभी प्राइस
सप्लाई। अच्छा अर्पित, ठीक है। सप्लायर जो सप्लाई करता है, इसके लिए हम लोगों ने कुछ कंडीशन पढ़ी थी कि how can you express supply sir quantity price और टाइम। क्वांटिटी, प्राइस और टाइम, बोलो याद है? <clears throat> ओके, तो सर हमने ये देख लिया था सप्लाई और स्टॉक के बीच में क्या डिफरेंस है, ये देखा था। स्टॉक और फ्लो दो कॉन्सेप्ट देखा था सर। स्टॉक मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पे और सप्लाई होती है एक पीरियड के लिए, याद है? अरे बोलो सर, एक पीरियड के लिए जो होती है that is called supply, that mean supply is a flow concept. Notes निकाल के चेक करो। लेकिन स्टॉक क्या होता है सर? एक पर्टिकुलर टाइम पे, एक पर्टिकुलर <clears throat> टाइम पे। उसके बाद सर हम लोगों ने देखा था सप्लाई शेड्यूल, क्या देखा था? सप्लाई शेड्यूल। सप्लाई कर्व भी देखा था सर। और मार्केट डिमांड ये हुआ था क्या? ये मार्केट डिमांड, ये मार्केट सप्लाई शेड्यूल और मार्केट सप्लाई कर्व ये हुआ था?
मिनिमम प्राइस सप्लाई price
नहीं हुआ था।
Sir मार्केट सप्लाई कर्व हुआ था।
हाँ, मार्केट सप्लाई कर्व हुआ था तो मार्केट डिमांड कर्व भी, मार्केट सप्लाई शेड्यूल भी हो चुका होगा, आप लोग को याद नहीं है, भूल गए, इतना जल्दी भूल गए ऐसे कर, अमन अगर तुम नहीं आए थे लास्ट क्लास में तो तुमको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, ठीक है?
मार्केट सप्लाई
अभी फिलहाल शांत से बैठो, बाकी लोग भूल गए?
सर हो गया था सर।
हो गया था? अगर नहीं भी हुआ था तो सुन लो भाई, कुछ है नहीं। हमने एक इंसान के इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल को लिया, प्रोड्यूसर के, दूसरे को भी लिया, तीसरे को भी लिया और जोड़ के एक शेड्यूल बना दिया। नहीं समझ में आया? हुआ था वैसे, तुम लोग को याद नहीं है, हम याद दिला दें फिर से।
सर हैशटैग का फॉर्मूला दिया।
सर देख लो, देख लो, देख लो, अब जब इतनी बात हो ही गई तो देख लो फिर। सर प्राइस, ये रही प्राइस, मान के चलो तुम्हारी प्राइस, ये रहा तुम्हारा प्रोड्यूसर वन, ये रहा तुम्हारा प्रोड्यूसर टू। भाई मेरे सामान के लिए मुझे जीरो रुपए मिल रहे हैं, ना प्रोड्यूसर वन सप्लाई करेगा ना प्रोड्यूसर टू सप्लाई करेगा। बोलो समझ में आया? सर मुझे मेरे सामान के लिए एक रुपए मिल रहे हैं, सप्लाई करोगे? नहीं करोगे। तुमको <clears throat> अपने सामान के लिए दो रुपए मिल रहे हैं तब भी सप्लाई नहीं करोगे। लेकिन सर अगर दस रुपए मिल रहे हो, ऐसे चलते चलते दस रुपए मिल रहे हो, तो सर प्रोड्यूसर वन बोलेगा हम दो यूनिट सप्लाई करने को तैयार हैं, और ये बोलेगा हम चार यूनिट सप्लाई करने को तैयार हैं। ठीक है, ऐसे ही सर बारह रुपए मिल रहे हो तो ये बोलेगा हाँ सर हम चार सप्लाई करने को तैयार हैं, हम छह सप्लाई करने को तैयार हैं। बोलो समझ में आया? इन दोनों को जोड़ दो, P one plus P two, कुछ नहीं, चार दो छः और छः चार दस। ये क्या हो गया तुम्हारा मार्केट सप्लाई शेड्यूल। क्या हो गया ये मार्केट सप्लाई शेड्यूल? अर्पित बोलो।
सर जो ज़्यादा सप्लाई कर रहा है।
उसको लॉस ही नहीं होता है क्या?
बेटा लॉस हम यहाँ कंसिडर कर ही नहीं रहे। अगर वो सप्लाई कर रहा है तो वो कुछ सोच के ही सप्लाई कर रहा है, वो अपना प्रॉफिट, अपना लॉस, सारी चीज़ों को सोच के ही सप्लाई कर रहा है। देखो कई कई बार ना प्रॉफिट के परे भी सप्लाई की जाती है अपना मार्केट बनाने के लिए, समझ रहे हो ना सर। ओला उबर जब भारत में आए तो इन्होंने प्राइस या प्रॉफिट एलिमेंट कंसिडर नहीं किया, खासकर उबर की बात कर रहा हूँ। उसने वो आया, उसने कहा भाई मेरे को मार्केट बनाना है, मार्केट कैसे बनेगा, लॉस में ऑपरेट करके, समझ रहे हो। उसने धीरे धीरे करके ऑटो रिक्शा और ये ई रिक्शा इन सबका मार्केट तोड़ा और मार्केट को पेनिट्रेट किया सस्ते में चीज़ों को देख के। जब गोरखपुर में नया नया तुम्हारा ये सब के ये डोमिनोज खुला था, ये भी बड़े ऑफर्स देता था, और तुमको याद होगा गूगल पे जब नया नया आया था बहुत सारे कैशबैक देता था, दुनिया भर के कैशबैक देता था। सौ रुपए के सामान खरीदो आठ नौ रुपए कैशबैक आ ही जाता था। तुम लोग पता नहीं यूज करते थे कि नहीं करते थे। अमेजॉन पे अभी नया नया एडवर्टीजमेंट चल रहा है, you had it you just didn't know it, उस पर यूज करो, बहुत सारे कैशबैक्स मिल रहे हैं, बहुत सारे ऑफर मिल रहे हैं। फोन पे भी देख लो, एक पेमेंट करो चार ऑफर आता है, इस पे इतना परसेंट ऑफ, इस पे इतना परसेंट ऑफ। क्या है ये दोस्तों, ये प्रॉफिट के परे भी कई बार चल के सोचा जाता है, मार्केट को बनाना बनाया जाता है। बोलो समझ में आया? अरे बोलो यस सर। तो ये है तुम्हारा मार्केट सप्लाई शेड्यूल। ये ऐसा है, कोई विशेष नहीं है, बिल्कुल ये डिमांड वाला ही कॉन्सेप्ट है, कुछ नया नहीं है इसमें। फिर नया क्या है सर? कुछ भी नया नहीं, ये पूरा चैप्टर ही डिमांड बेस्ड है, पूरा चैप्टर डिमांड बेस्ड है। हम तुमको पहले भी बताए थे, इस वजह से फर्स्ट डे हम लोग डिमांड के रिवीजन भी लिए थे। अरे बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? <clears throat> Okay बोलो, पेज नंबर 280 पे आ जाओ। पेज नंबर 280 पे point number four, supply function. Supply function एक बड़ा खूबसूरत सा डायग्राम दिया, एक बड़ा खूबसूरत सा फॉर्मूला दिया हुआ है। Supply of X is equal to function of P X, P R, N F, G, P F, T, E X, G P. बाप रे बाप, <laughs> ये क्या लिख दिया, किसी को समझ में आया? नहीं समझ में आया। पॉइंट्स रीड करो नीचे। सबसे पहले supply of X is the function of own price of the commodity, point number one. अब यहां से हमारी बातें शुरू हो रही हैं। दोस्तों मुझे बताओ, own price of the commodity supply को कैसे हिट कर सकती है? तुम सप्लायर हो, तुम सारे सप्लायर हो, कोई सामान बना रहे हो, बेच रहे हो, तुम्हार मान के चलो तुम ये मार्कर बेच रहे हो, ठीक है, इसकी प्राइस अभी बाजार में चल रही है बीस रुपए, कितनी चल रही है? बीस रुपए। तुम सौ यूनिट सप्लाई कर रहे हो सर, इसकी प्राइस बढ़ गई, पच्चीस रुपए हो गई। एक बात बताओ, इसकी प्राइस पच्चीस रुपए बढ़ी है तो कहीं ना कहीं क्या तुम्हारा प्रॉफिट बढ़ा? बोलो, तुम्हारा प्रॉफिट बढ़ा। सर इसकी जब प्राइस बढ़ेगी ना तो तुम्हारा प्रॉफिट बढ़ेगा, और जब तुम्हारा इसमें प्रॉफिट बढ़ेगा तो तुम इसकी सप्लाई को ज्यादा करोगे कि कम करोगे? ज्यादा करोगे। यानी कि सर जब किसी चीज की प्राइस बढ़ती है तो सप्लायर चाहता है उसकी सप्लाई ज्यादा से ज्यादा करे। डिमांड पे जाओ, जब इस चीज की प्राइस बढ़ती थी तो कंज्यूमर्स की डिमांड कम करता था, और यहां पे इसकी डिमांड क्या हो रही है? ज्यादा हो जाए। बिल्कुल मिरर अपोजिट। समझ में आया? बोलो, एक बार रीड करोगे।
There is a direct relationship between own price of the commodity and its quantity supplied. यानी कि जहां पे बुक में ही लिखा उसके ही बगल में लिख लो sir, price rises supply rises, और प्राइस फॉल्स सप्लाई फॉल्स, ये लिख लोगे। इसे क्या कहते हैं दोस्तों? डायरेक्ट रिलेशनशिप। क्या बोलते हैं? Direct relationship. बोलो समझ में आ रहा है? सर प्राइस बढ़ेगा, मेरे सामान की प्राइस बढ़ गई, मैंने सप्लाई बढ़ा दी, और मेरे सामान की प्राइस कम हो गई, मैं इसकी सप्लाई कम कर दूंगा। अच्छा तुम्हारे मन में एक सवाल आएगा, आना भी चाहिए, अब तक आ जाना चाहिए था, सर सप्लाई हम कम करेंगे तो सामान का करेंगे क्या? मान लो सर ये बीस रुपए का सामान है, बीस रुपए का सामान है, मैंने इसकी सप्लाई कम, मैंने इसका प्राइस गिर के सत्रह रुपए हो गया, सोलह रुपए हो गया, पंद्रह रुपए हो गया, तो हम सप्लाई कम क्यों करेंगे सर? और करेंगे भी तो सामान करेंगे क्या, तो रखे रखे सड़ जाएगा। जेन्युइन क्वेश्चन, बोलो है कि नहीं है दोस्तों? सप्लाई कम होने का मतलब है, देखो भाई अभी अगर मेरे पास ऐसे सौ मार्कर होंगे ना, तो उनको तो हम पंद्रह में बेच ही बेच देंगे, इसके बाद बनाना ही क्या कर देंगे, कम कर देंगे, अपनी मैन्युफैक्चरिंग ही क्या कर देंगे, कम कर देंगे। लेकिन सर अगर हमको दिख रहा है कि इसकी प्राइस पच्चीस हो गई है, सौ बीस की जगह पच्चीस हो गई है, तो हम क्या करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ा देंगे। समझ में आया? या यानी कि सर अगर मेरी प्राइस बढ़ती है तो मैं सप्लाई को बढ़ा देता हूं, और प्राइस गिरती है तो सप्लाई को गिरा देता हूं। बोलो समझ में आया? एक बार पढ़ लिया जाए फिर इसकी नोट्स एक साथ लिखेंगे। <clears throat> ठीक है। Number two, price of related goods. Oh my god, कोई बताएगा रिलेटेड गुड्स कौन कौन से होते हैं? बताओ अर्पित।
सब्स्टिट्यूट गुड और कंप्लीमेंट्री।
सब्स्टिट्यूट गुड और कॉम्प्लीमेंट्री, वेरी गुड, बैठ जाओ। रुद्रांश, सब्स्टिट्यूट गुड्स क्या होते हैं?
सर जो सब्स्टिट्यूट हो जाए एक दूसरे का, चाय और कॉफी।
मतलब हाँ, चाय और कॉफी एक दूसरे की जगह पे सर यूज हो सके। बैठ जाओ। सब वही डिमांड वाला टेस्ट नहीं आ रहा है, लग रहा है सर डिमांड वापस से पढ़ रहे हैं, वापस से ही पढ़ रहे हैं, बस चीजें उल्टी हो गई हैं। अब बताओ भाई, अब देखोगे ये एक अलग मार्कर है, एक अलग मार्कर है, मान के चलो ये दोनों सब्स्टिट्यूट है, ये दोनों क्या है, सब्स्टिट्यूट, ये लाल है ये काला है बस। सर इसकी प्राइस बढ़ गई, इसकी प्राइस बढ़ गई, मेरे मार्कर की सप्लाई पे क्या इफेक्ट पड़ेगा?
घट जाएगी।
घट जाएगी।
हाँ।
सप्लाई घटाओगे?
हाँ दूसरे वाले मार्कर की।
ओके, नहीं मैं ये पूछ रहा हूं तुम लोग लाल वाले हो, ठीक है, तुम लाल के प्रोड्यूसर हो, इसकी प्राइस बढ़ गई तो इसकी सप्लाई पे क्या आ, ये इसकी सप्लाई बढ़ाओगे अपने, ये लाल वाले की सप्लाई बढ़ा दोगे, घट जाएगी।
हाँ। बढ़ जाएगा सर। नहीं सर घट जाएगी।
सर कांस्टेंट
बोलो भाई।
सर घट जाएगा।
हाँ
पता नहीं।
बढ़ जाएगा। सर घट जाएगा।
कोई होगा।
<laughs> कुछ तो होगा सर, कुछ तो होगा ही सर।
बोथ ए एंड बी।
अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसको इस हिसाब से समझो, तुम्हारी बुक जो कम, ये एग्जांपल लेके चल रही है, इस हिसाब से लेके चलो, तुम हो, तुम्हारा दोस्त है, तुम दोनों ने एमबीए किया हुआ है, ठीक है, मान के चलो एमबीए किया हुआ है, सीए किया हुआ है, जो अपने आप को समझना है समझ लो। तो सर दोनों अलग-अलग कंपनी में हो, कोई एक एक्सेंचर में हो और कोई एक मान के चलो टीसीएस में है, ठीक है। तुम्हारे दोस्त की सैलरी बढ़ रही है, तुम्हारे दोस्त की सैलरी बढ़ रही है, वो टीसीएस में है, क्या तुम एक्सेंचर में काम करोगे?
बोलो, क्या तुम एक दूसरे के लिए एक तरह से सब्सटीट्यूट हो गए? भाई दोनों एक क्वालिफिकेशन है, दोनों एक तरह के हो। तुम्हारे दोस्त की सैलरी बढ़ गई, उसे ज्यादा पैसा मिल रहा है, क्या तुम उतने ही पैसे में काम करोगे? मना करोगे, कहोगे हमको भी या तो सैलरी बढ़ा के दो या तो हम नौकरी छोड़ रहे हैं। तुम्हारी बुक की एग्जांपल ले रही है, मेरे साथ एक बार रीड करोगे। Supply of a good depends upon the price of related goods. Consider a firm selling tea. एक फर्म है जो चाय बेच रहा है। If price of coffee rises in the market, sir coffee related goods है, कॉफी की प्राइस बढ़ गई, the firm will be selling to less, sell less tea at its existing price. अब ये फर्म क्या बोलेगा, भाई इसकी प्राइस बढ़ी तो अपने को भी क्या चाहिए, ज्यादा प्राइस चाहिए। अपने को भी क्या चाहिए, ज्यादा प्राइस चाहिए। अगर प्राइस नहीं बढ़ रही है तो हम इसको क्या करेंगे, कम बेचेंगे। क्या करेंगे, कम बेचेंगे। कहीं ना कहीं हम भी किसमें घुसेंगे, इसमें घुसेंगे। बोलो समझ में आया? ब्लैक वाली हाई हो जाएगी सप्लाई। ओके अंकिता, ठीक है sir. The same quantity of tea will be sold only at a higher price. हम क्या बोलेंगे सर, उसकी सैलरी बढ़ी, मेरी भी सैलरी बढ़े, आप उनको भी चाहिए फुल इज्जत। समझ में आया? सेम कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। इतना ये फाड़ फूड़ के नहीं पढ़ाया है, शॉर्ट में पढ़ाया। चलो अभी हम लोग नोट्स लिखेंगे तो इसको बड़े डिटेल में देखेंगे एक बार। एक बार बुक से कर जाते हैं सारे टॉपिक्स, फिर डिटेल में इसको देखेंगे। Number three, number of firms in the industry. अब देखो ये बाजार की बात किया है, ये एक इंसान के लिए नहीं, बाजार के लिए बात किया है। एक बाजार है सर जहां पे सिर्फ दो सप्लायर हैं, टुंग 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 टुंग, एक ये, एक ये, ठीक है, आंख तो बना दो इनकी, दो लोग हैं, आंख टेढ़ी हो गई, हाँ ये दो लोग हैं। लेकिन सर एक ऐसा बाजार है जहां पे दुनिया भर के सप्लायर हैं, ये लोग इतने सारे हैं, मक्खी मच्छर जैसे सप्लायर भरे हुए हैं। बताओ बाजार में सप्लाई कहाँ होगी, यहां ज्यादा होगी कि यहां ज्यादा होगी? नीचे, नीचे क्यों, नीचे क्यों ज्यादा होगी? पॉपुलेशन ज्यादा है। <laughs> पॉपुलेशन कहां से आ गई? सप्लायर ज्यादा है दोस्तों, जहां सप्लायर ज्यादा होंगे वहां सप्लाई ज्यादा होगी। मेडिकल सर्विसेज की सप्लाई कहां ज्यादा होंगी? जहां डॉक्टर ज्यादा होंगे, है कि नहीं? फाइनेंशियल सर्विसेज कहां ज्यादा होंगी? जहां सीए ज्यादा होंगे, सीएस ज्यादा होंगे, एमबीए ज्यादा होंगे। बोलो मान रहे हो ना इस चीज को? <clears throat> Teaching की सर्विसेज की सप्लाई ज्यादा कहां होगी? जहां टीचर ज्यादा होंगी। हाँ मास्टर ज्यादा होंगे, बिल्कुल मास्टर ज्यादा होंगे, विकास करेक्ट, ठीक है। तो सर रीड करोगे बार मेरे साथ, मार्केट सप्लाई। अब देखो यहाँ पे आ गया किस पे, मार्केट सप्लाई पे। किस पे आ गया ये? Market supply. Market supply for commodity depends upon number of firms in the industry. Increase in number of firms implies increase in market supply. Sir जितने ज्यादा फर्म्स उतने ज्यादा supply. And decrease in the number of firms implies decrease in the market supply for commodity. मान के चलो नौका विहार, कितने लोग ऐसे हैं जो पिछले एक दो महीने में नौका विहार नहीं गए?
नहीं गए हो आप लोग एक दो महीने, दो महीने के रिसेंट में, अगर कभी इधर रिसेंट में जाओगे तो आप देखो वहाँ पे भेड़ बकरी जैसे खाने पीने के स्टॉल लग गए हैं दुनिया भर के।
Yes sir.
अब वो टूरिस्ट स्पॉट ज्यादा लग रहा है, नाश्ता पॉइंट ज्यादा लग रहा है कि नहीं सर? पहले जो वहाँ पे मोमो की या चाय की या किसी चीज की सप्लाई रही होगी वो कैसी रही होगी? सीमित रही होगी एक लेवल। लेकिन अभी क्या है सर, असीमित है, भरे पड़े हैं, हर दस कदम पे मिल जा रहे हैं, है कि नहीं है? बिल्कुल है सर विकास। तो सर इस वजह से जितने ज्यादा सप्लायर उतनी ज्यादा सप्लाई, जितने ज्यादा सप्लाई उतनी ज्यादा supply. Very good. Number four, goal of the firm. मुझे बताओ भाई, फर्म का गोल, फर्म का क्या गोल हो सकता है? प्रॉफिट। एक हो सकता है सर प्रॉफिट, और एक हमने शुरू में ही बोला था सर, हर चीज प्रॉफिट नहीं होती, कई बार we have to go beyond profit, हमको ग्रोथ चाहिए। अब देखो बिल्कुल, अगर तुम्हें प्रॉफिट चाहिए, अगर तुम्हें प्रॉफिट चाहिए तो तुम बताओ कम प्राइस पे सप्लाई करोगे ज्यादा प्राइस पे सप्लाई करोगे? ज्यादा प्राइस। सर आप खोजोगे प्राइस जितनी ज्यादा होगी हम उतनी ज्यादा सप्लाई करेंगे, प्राइस जितनी कम होगी हम उतनी कम सप्लाई करेंगे। लेकिन सर अगर आपका एम प्रॉफिट के बियॉन्ड है, कस्टमर बनाना है, मार्केट को फोड़ना है, तो आप क्या कम प्राइस पे भी सप्लाई करने को तैयार रहेंगे? यस सर। आप प्राइस देखोगे ही नहीं, फिर आप सप्लाई पे सप्लाई करोगे, है कि नहीं है? बिल्कुल है सर। रीड करोगे। Goal of the firm, if the goal of the firm is to maximize profits, more quantity of the commodity will be offered only at a higher price. Sir जब प्राइस हायर होगा तब हम ऑफर करेंगे, प्राइस हायर नहीं होगा तो हम ऑफर नहीं करेंगे। लेकिन किंतु on the other hand if goal of the firm is to maximize sales, sir हमको ज्यादा से ज्यादा सेल करनी है, जो भी रीजन हो उसके लिए, और maximise output environment, more will be supplied even at the same price. Sir ऐसी तैसी प्राइस की हम पढ़ाएँगे, समझ रहे हो ना? कुछ टीचर होते हैं सर जिनका माइंड बिल्कुल मनी माइंडेड होते हैं कि अगर उनके क्लास में एक बच्चा भी आके एक बच्चा आके बैठेगा ना कहीं पढ़ाएँगे नहीं, उनका एम क्या है, उनको फीस पानी है। और कुछ टीचर ऐसे भी हैं ना सर जो एक भी बच्चा आएगा वो ईमानदारी से आके पढ़ाएँगे, ईमानदारी से, बच्चा ना आए टीचर आके बैठ जाएगा सूट वूट पहन के, भाई पढ़ाना है। उनका माइंड क्या है सर, उनको पढ़ाना है, उनको सप्लाई देनी है। समझ में आ रहा है? Yes sir. Number five, price of factors of production. कौन बताएगा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन कौन से होते हैं?
Land labour capital.
<laughs> Land, labour, capital और एंटरप्रेन्योर। ये चार चीजें चाहिए होती है सर बिजनेस करने के लिए। लैंड माने anything on the land, below the land या अबव the land. बोलो याद है, ये रातें ये रा-, मौसम, नदी का किनारा, चंचल हवा, all form part of land. यानी कि सर इनका प्राइस क्या है, लेबर का प्राइस क्या है, एम्प्लॉयमेंट लोगों को रखोगे ना, उनका प्राइस क्या है, कैपिटल का प्राइस क्या है। सर कैपिटल का प्राइस, हाय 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 क्या बात कर रहे हो, हम लोग अभी क्या पढ़ रहे हैं बिजनेस में, sources of business finance. Business finance के दो सोर्सेज होते हैं, कैपिटल और एक डेट। याद है, डेट लोगे पैसा भरोगे, कुछ उसको पैसा दोगे। दूसरी चीज, मालिक पैसा लगाएगा बिजनेस में, रिटर्न नहीं मिल रहा उसको, तो क्या सोचेगा, इससे अच्छा कहीं इन्वेस्ट कर देते, इंटरेस्ट मिल जाता। तो सर उसका, और एंटरप्रेन्योर, भाई मालिक खुद कहीं नौकरी करेगा, कुछ पैसा पाएगा, अरे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट सर वो अगर बिजनेस से नहीं निकल पा रही, तो ये चारों फैक्टर प्रोडक्शन की कॉस्ट होती है। क्या माना जाता है इसको? कॉस्ट। शुरुआत में पढ़े थे इकोनॉमिक कॉस्ट, याद है? दो कॉस्ट है, एक अकाउंटिंग कॉस्ट, एक इकोनॉमिक कॉस्ट। अकाउंटिंग कॉस्ट जो आप अकाउंट्स में पढ़ते हो, ये खर्चा आया, ये डाले ट्रेडिंग में, डाले पीएनएल में, डाल डुल के किनारे किए। और एक होती इकोनॉमिक्स, हम बोलते हैं हर चीज़ की कॉस्ट देखो, हर चीज़ की कॉस्ट। तो सर इकोनॉमिक कॉस्ट आपकी क्या आ रही है? अगर वो कॉस्ट ज़्यादा हो जा रही है, समझना, आपकी जो इकोनॉमिक कॉस्ट है ये ज़्यादा हो जा रही है, बोलो सप्लाई ज़्यादा करोगे कि कम करोगे? कॉस्ट बढ़ गई भाई, तुम्हारी कॉस्ट बढ़ी है, ध्यान से देखो, तुम्हारी कॉस्ट बढ़ी है तो तुम्हारा प्रॉफिट क्या हुआ होगा?
बड़ा होगा।
प्रॉफिट कम हो, कॉस्ट बढ़ी मेरे भाई, प्राइस सेम है, यही तो मजा है इस चीज का, प्राइस सेम है, कॉस्ट बढ़ गई, तो प्रॉफिट क्या हो गया? कम हो गया। तुम्हारा प्रॉफिट क्या हो गया? कम हो गया। बोर्ड पे देखो सर, ये रहा तुम्हारा प्राइस, मान लो कि चलो ये टेढ़ा क्यों हो गया, ये ये तुम्हारा प्राइस है, ठीक है। पहले तुम्हारी कॉस्ट इतनी थी, तो ये ऊपर का रेड पार्ट क्या था तुम्हारा? प्रॉफिट था। ये क्या था तुम्हारा? प्रॉफिट। सर तुम्हारी कॉस्ट ही बढ़ गई, लो प्राइस सेम, कॉस्ट बढ़ के यहां आ गई, तुम्हारा प्रॉफिट क्या हो गया? कम हो गया। तुम्हारा प्रॉफिट ही कम हो जा रहा है, सप्लाई करोगे कम करोगे? दोस्तों पहले हुआ करते थे कैसेट, काले रील वाले, देखोगे टेप रिकॉर्डर खोले, उसके अंदर डाले, गाने बज रहे हैं। धीरे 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 उसका मार्केट सीडी खराब करने लगी, सीडी डीवीडी, है कि नहीं? पेन ड्राइव बाद की बात है, पहले सीडी आया, फिर डीवीडी आया, फिर पेन ड्राइव आई। तो दोस्तों जब सीडी आई तो ये जो कैसेट वाले लोग थे ना, इनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई, इनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई, इनका प्राइस सेम था, धीरे धीरे प्राइस भी इनका गिरने लगा, इन्होंने छोड़ा, हटाओ, सप्लाई धीरे धीरे क्या हो गई? फिनिश हो गई, खत्म हो गई। अब मिलते हैं कैसेट? नहीं मिलते हैं सर, मिलते ही नहीं है। सीडी मिलना मुश्किल है भाई मेरे, अब अब सीडी बहुत कम मिलती है, कौन लेगा? दो तीन सौ चार सौ एमबी की एक सीडी होती थी, एक तीन सौ चार सौ एमबी की सीडी होती थी बस। आज के डेट में चार सौ पाँच सौ एमबी तो तुम्हारे उसमें पड़ा हुआ होगा, फोन में पड़ा है, और जो यूज ही नहीं होता है। तो सर जब हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ जाती है, आदर्श, जब हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ जाती है, हम सप्लाई को कम कर देते हैं, सप्लाई को कम कर देते हैं। <clears throat> ठीक, स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी, भाई मेरे तुम लोग बताओगे, हम नहीं बताएंगे। टेक्नोलॉजी अच्छी हो जाएगी, हम सप्लाई ज्यादा करेंगे कम करेंगे?
ज़्यादा।
ज्यादा करेंगे। सर टेक्नोलॉजी अच्छी हो गई है, कम पैसे में ज्यादा अच्छा प्रोडक्शन हो रहा है, एडवांस प्रोडक्शन हो रहा है, हम सप्लाई को क्या करेंगे? बढ़ा देंगे। सर टेक्नोलॉजी बुरी हो गई, बेकार हो गई, तालिबान कब्जा कर लिया, सप्लाई को क्या कर देंगे? कम कर देंगे। पेनिसिलिन वाला एग्जाम्पल याद है आप लोग को? पेनिसिलिन मैंने आपको बताया था, पेनिसिलिन <clears throat> दवा होती एक तरह की, तो पहले बनती थी ये सुअर के पैंक्रियाज से, from the pancreas of pigs.
ठीक है। आँख में डालेंगे।
दस हजार सुअर को मारा जाता था, उनके पैंक्रियाज निकाले जाते थे, एक लीटर ये तुम्हारी बनती थी इंसुलिन। सर इतनी, हाँ बिल्कुल। अब क्या है सर, केमिकली बन रही है, ऐसे तुम्हारा पैथोलॉजी में बन, ये पैथोलॉजी कर फैक्ट्री में बना दे रहे लोग केमिकल से, तो बोलो अब प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है ना भाई। पहले दस हज़ार सुअरों को मारो, पहली बात तो बहुत इनह्यूमन काम था ये भाई, किसी भी जानवर को मारना सिर्फ उसकी उसके लिए बहुत इनह्यूमन काम था। अभी को चीज़ें बदल चुकी हैं, तो सर टेक्नोलॉजी अच्छी हुई, हमारा प्रोडक्शन क्या हो गया, बढ़ गया। प्रोडक्शन क्या हुआ, बढ़ गया। State of technology. Number seven, expected future price. Sir मेरे पास ये दो तीन मार्कर हैं, ये अमूमन शेयर मार्केट में होता है और ऐसे भी होता है। मेरे पास ये तीन मार्कर हैं, अभी मेरे को इसका पच्चीस रुपए मिल रहा है, ये हमको लग रहा है ना आगे चल के इसकी प्राइस बढ़ने वाली है, बाजार में इसकी शॉर्टेज आएगी, इसकी प्राइस बढ़ जाएगी, पैंतीस रुपए हो जाएगी, चालीस रुपए हो जाएगी। बताओ हम सप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे?
नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे सर। अगर सामान खराब होने वाला नहीं है तो हम सप्लाई नहीं करेंगे। शेयर मार्केट में बहुत देखने को मिलता है, आपके पास शेयर्स हैं, मान लो शेयर की प्राइस आज की डेट में चल रही है पचास रुपए, पचास रुपए, कल को आपको लग रहा है बढ़ के वो अस्सी हो जाएगा, आज पचास का आपको साठ भी मिलेगा ना, तब भी आप नहीं बेचोगे, नहीं बेचोगे। क्यों? क्योंकि सर आगे चल के ये बढ़ने वाला है। ठीक है, ऐसे ही कोरोना की स्टार्टिंग में हुआ था, जब लैपटॉप्स, मोबाइल फोन्स की बड़ी कमी हो गई थी, आप लोग को याद होगा, बहुत कमी हुई थी भाई। ये लैपटॉप उस समय खरीदने के लिए हम परेशान हो गए थे, मिल ही नहीं रहा था। हाँ, ये ये हमको मिला था मेरे ख्याल से, कहाँ से लिए थे हम, किसी फालतू सी ऑनलाइन साइट से लिए थे, पेमेंट कर दिए थे, हमको कोई उम्मीद नहीं थी डिलीवरी आएगी, लेकिन आ गई थी भगवान की दया से, क्योंकि मार्केट में अवेलेबल नहीं था। जो लैपटॉप तीस हज़ार का है वो ऑनलाइन में चालीस हज़ार, फोर्टी टू थाउजेंड ऐसे दे रहे थे। ये वेबकैम भी उसी टाइम का है। ये हम लोग को इसकी एम आर पी शायद आठ या नौ हज़ार रुपये थी, हम लोग को ये पंद्रह हज़ार रुपये में मिला था। सोचो, वेबकैम ये जो लगा हुआ है
क्या चीज़ सर?
लॉजिटेक है।
छोटा सा, सोचो, हाँ वही ना।
चौबीस चौबीस हज़ार का आता है। तो बहुत महँगा
अब सोचो, अच्छा ऐसा वो लोग क्यों कर रहे थे, ऐसा वो लोग क्यों कर रहे थे बताओ?
सप्लाई कम था इसीलिए।
सप्लाई क्यों कम था? उनको ये उम्मीद थी कि अभी इसकी प्राइस फ्यूचर में और बढ़ेगी, तो हम इसको और अभी कम सप्लाई करो, धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा सप्लाई करते रहो। समझ में आ गया? एक्सपेक्टेड फ्यूचर प्राइस रीड करोगे। हाँ, <coughs> कौन सा लैपटॉप है?
कौन सा लैपटॉप है सर?
जैसा लैपटॉप होता है अमन, <coughs> डेल, पढ़ो। If the future, if the producer expects price of the commodity to rise in the near future, sir हमारे, अच्छा नियर फ्यूचर होना चाहिए मेरे भाई, ये नहीं कि दस साल बाद प्राइस बढ़ेगी रखे रहो, ऐसा नहीं करना है। Near future, current supply of the commodity will reduce, हमारी जो करंट सप्लाई इसको क्या कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे। ये चीज आपको देखने को मिलती है। और आलू, प्याज, लहसुन, इसमें भी अभी को तो प्याज का ऐसा सीन नहीं है, वरना पहले तो यार देखो कभी कभी सा, साल में एक समय ऐसा आता था ना, प्याज पहुँच जाता था सौ डेढ़ सौ, याद है?
आया था एक सौ बीस हो गया
अब अब वो चीज़ नहीं होती है, लेकिन बीच में होती थी। तो जिसके पास होता भी था ना, वो लोग भी बचा के रख लेते थे। भाई तीस रुपए खरीदे, बचा के रखो, एक सौ बीस भागेगा तब बेचेंगे, समझ रहे हो? तो ऐसा होता है। ठीक है सर। और गवर्नमेंट पॉलिसी, सरकार ने बोला सर तुम्हारा बिजनेस बहुत अच्छा है, तुम्हारा बिजनेस बहुत अच्छा है, हम तुम्हारे बिजनेस पे सब्सिडी देंगे, तुमको पैसा देंगे, बोलो सप्लाई बढ़ा दोगे? बढ़ाओगे कि नहीं बढ़ाओगे? बढ़ा देंगे सर। लेकिन सरकार ने बोला नहीं भाई तुम्हारा बिजनेस ठीक नहीं है, तो क्या करोगे? उस बिजनेस से सप्लाई कम कर दोगे। रिसेंट, सबसे रिसेंट एग्जांपल है, अभी कल ही बजट आया है, कल ही आया ना एक फरवरी, हाँ कल ही बजट आया है, क्रिप्टो करेंसी के ट्रेडिंग पे थर्टी परसेंट टैक्सेशन फ्लैट, तीस परसेंट टैक्स ऐसे ही लगता था उस पर तुम्हारा, जैसे गैम्बलिंग एक्टिविटीज, दुनिया भर के ऐप आते हैं, जैसे परी मैच हो गया और भी सब हो गया, उस पर आप कुछ लोग जुआ ही कह लो उसका, जुआ ही कह लो, वो खेल खेल के पैसा कमाते हैं, उस पर थर्टी परसेंट स्ट्रेट फॉरवर्ड tax लगता है। हाँ पीछे के ज्ञानी इधर देख लो, लगाते थे क्या? <laughs> तो उस पर सरकार thirty percent straight forward tax लगा देती थी। सरकार ने इस बार भी यही किया है कि हर ट्रांजैक्शन पे जो आपको इनकम होगी उस पर सरकार तीस परसेंट क्या ले लेगी, टैक्स ले लेगी, या वो भी तुमसे नहीं लेने आएगी, जब तुमको वहां से पैसा आएगा ना तो कट के आएगा। <laughs> सरकार जानती है, टीसीएस कहते हैं इसको, tax collected at source. TDS तुम लोग सुने होगे, इसको बोलते हैं टीसीएस। ओ भैया ओ इधर देखो, हो क्या खिलाड़ी? <laughs> तो दोस्तों सरकार आपको डिस्करेज करना चाहिए। तुम लोग को पता है क्रिप्टो, अच्छा क्रिप्टो करेंसी के तुम लोग पता है इसकी माइनिंग होती है, इसकी माइनिंग होती है, हाँ बिल्कुल माइनिंग, खुदाई, लेकिन कैसे होती है इसके लिए दोस्तों वो आते थे कंप्यूटर्स, कंप्यूटर को बिजली में लगाओ और लगा के छोड़ दो, दिन भर वो अपने आप माइनिंग होती रहेगी। चीज चाइना में पहले बहुत हुई थी, जैसे तुम्हारा ये <clears throat> क्या नाम है बिटकॉइन हो गया, इधरम हो गया, शिब हो गया, डोजे कॉइन हो गया, इन सब की माइनिंग हुई थी। तो सर सरकार ने उसको भी बैन कर दिया, नहीं भाई अगर सरकार आपका बिजनेस चाहती है कि बढ़े, वो आपकी सप्लाई बढ़वा देगी, आपको सब्सिडी दे देगी, आपको टैक्स रिबेट दे देगी, लेकिन सरकार अगर चाहती है आपका बिजनेस ना चले ना, तो आपके टैक्सेस लगा देगी, आपकी सब्सिडी हटा देगी, आपके दुनिया भर की वो लगा देगी रिस्ट्रिक्शंस, और आपका बिजनेस ऑटोमेटिकली अपने आप कम हो जाएगा, सप्लाई अपने आप कम हो जाएगी। That is what is government policy. Taxation and subsidy policy of the government also impacts market supply for commodity. Taxation और सब्सिडी दोनों एक दूसरे का अपोजिट होते हैं, पता है आप लोग को? सब्सिडी सुने हो? घर पे सिलेंडर की सब्सिडी आती है <laughs> सुने होगे ना? नहीं आती, खाते में आती है बेटा, अभी भी खाते में आती है।
अब नहीं आती है।
तुम पैसा दोगे, अभी तुमको सिलेंडर का पूरा पैसा देना है, तुम्हारी सब्सिडी तुम्हारे बैंक अकाउंट में आती है। अगर नहीं है तो अपनी गैस एजेंसी जाके लिंक कराओ, आती है। <clears throat> देखो टैक्सेशन क्या होता है सर, तुमने इतने रुपए, मान लो तुमने, हम्म, कुछ पैसा कमाया सौ रुपए, सरकार का लाओ भाई लाओ तीस रुपए टैक्स लाओ, सत्तर रुपए तुम पकड़ो। लेकिन कई कई बिजनेस ऐसे होते हैं जैसे ग्रीन हाउस, सब्जियां उगाने के लिए कुछ बिजनेस होते हैं, सरकार कहती है कि ये सब्जियां जो रेयर हैं या कम उगती हैं वो तुम करो, मशरूम फार्मिंग तुम करो, उसमें तुम्हारा जो सेटअप कॉस्ट है ना साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख जो भी, उसमें से कुछ हिस्सा बीस हज़ार तीस हज़ार का सरकार तुमको वापस कर देती है, लोग तुम पकड़ो।
एमएसएमई, जो तुम स्मॉल मीडियम एंड ये स्मॉल इंडस्ट्रीज लगाते हो, कॉटेज इंडस्ट्रीज लगाते हो अपने घर में, गाँव देहात में, सरकार कहती है जा तुमको बिजली सस्ते रेट में, जो नॉर्मल रेट चलता है कमर्शियल का, बिज-, सरकार बिजली सस्ता कर देती है, कई कई बार फ्री कर देती है, फ्री में बिजली बनाओ, लोगों को नौकरियाँ मिलेंगी। तो सर ये सब्सिडी अगर ऐसा होगा ना तो तुम अपनी सप्लाई बढ़ा दोगे, बोलो बढ़ाओगे कि नहीं बढ़ाओगे? आंसर is yes. तो ये सर ये आठ पॉइंट हैं जो अफेक्ट करते हैं हमारे सप्लाई फंक्शन को। इसकी नोटिंग आज किया जाए कि नेक्स्ट क्लास में किया जाए?
हाँ जी।
आज ही कर लिया जाता है, कर लेते हैं ना, छोटी छोटी नोटिंग है, ज़्यादा भाषणबाजी नहीं लिखेंगे इसमें। <clears throat> चलो भाई निकाल लो कॉपी पेज, कुछ भी निकाल लो, अगर पेज निकाल लो तो उसको यहीं पे स्टेपल कर लेना, <clears throat> book में ही रख लेना उसे। <clears throat> ठीक,
जिंदगी भर रखे रहना।
हेडिंग लगाओगे डिटर्मिनेंट्स Of Supply, आप लोग डाल लोगे भाई डिटर्मिनेंट्स ऑफ, पूरा लिख देते हैं डिटर्मिनेंट्स Of Supply. अच्छा एक बात बताओ, नोट्स लिखना बेटर रहेगा या बुक में ही इसके बगल में लिख लिया जाए?
बुक में
बुक में ही लिख लिया जाए ना, बेटर रहेगा।
और जो लोग नहीं लाए बुक
जो लोग बुक नहीं लाए हैं वो बड़े लापरवाह हैं, ऐसे लोग नालायक कहलाते हैं, ऐसे लोगों का क्या किया जाए, अपने मित्र से, दोस्त से, यार से घर जाके फोटो मांग लेना, ठीक है।
ठीक है।
<clears throat> चलो number one, own price of the commodity. Number one का लिख रहे हैं भाई, प्राइस बढ़ेगा सप्लाई बढ़ेगी, और प्राइस गिरेगी तो सप्लाई गिरेगी। इसको बोलते हैं डायरेक्ट रिलेशनशिप। क्या बोलते हैं इसको?
डायरेक्ट
डायरेक्ट रिलेशनशिप। मतलब सर सीधा संबंध है, प्राइस बढ़ाइए सप्लाई बढ़ेगी, प्राइस गिराइए सप्लाई गिर जाएगी। सप्लायर कहता है मेरे सामान का प्राइस बढ़ाओ ना, हम सप्लाई बढ़ा देंगे, तुम मेरे सामान का प्राइस गिराओ हम सप्लाई गिरा देंगे। नोट कर लो इसे, हो
हो गया सर।
हो गया ये आगे बढ़िए।
गया, वेरी गुड।
देखिए सर नहीं
नहीं हुआ, कर लो कर लो कर लो,
चलिए। वो मुझे चल रहा है।
लेकिन बुक उठाना घर जाके, सर नोट्स भी नहीं उठाते हैं, उसी में लिखा हुआ कि आप क्या कर लेते हैं हम लोग के साथ जिंदगी के अंदर। चलो नोट कर लिए इसको,
नहीं सर इतना इतना पड़ता है ना कॉपी का उठा कर
सर हो गया।
हो गया।
उठा कर रखेंगे।
चलो ठीक है, फिर मिटा रहे हैं। केस नंबर टू को थोड़ा एनालाइज करना पड़ेगा दोस्तों। केस नंबर टू में लिखोगे रिलेटेड गुड्स, हेडिंग दोगे रिलेटेड गुड्स, बुक में ही दे दो रिलेटेड गुड्स। वही बातें क्या हो रही है, सब्सटीट्यूट और एक कॉम्प्लीमेंट्री।
बताओ भाई, सब्सटीट्यूट गुड्स में जब substitute goods, price of substitute goods rise करेगा तो हमारी सप्लाई क्या करेगी? अरे बोलो, घट जाएगी।
घट जाएगी।
क्या करेगी?
घट जाएगी।
घट जाएगी। सर अपने को भी चाहिए इज्जत, है कि नहीं है?
यस सर।
अच्छा, price of substitute goods, price of substitute goods fall करेगा तो अपनी सप्लाई क्या कर जाएगी?
बढ़ जाएगी।
बढ़ जाएगी। क्या करेगी? बढ़ जाएगी।
बढ़ जाएगी।
भाई सप्लाई बढ़ा दो, क्योंकि हम लोग को औकात से ज्यादा पैसा मिल रहा है, समझे सर? सब्सटीट्यूट गुड्स की प्राइस गिर गई है, समझो अगर कॉफी की प्राइस गिर गई है तो टी वाले क्या सोचेंगे, भाई जितना मिल रहा है वही औकात से ज्यादा है, सप्लाई बढ़ा दो। तो ये केस हो गया। <coughs> सर कॉम्प्लीमेंट इन नोट कर लो, कॉम्प्लीमेंट्री में प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हो जाए नोटिंग तो बताना। और ये केस समझ में आ रहा है भाई क्या बोल रहे हैं सबको बता देना, एक बार नोट कर लो पहले। अच्छा एक बार इधर का भी नोट कर लो ये दोनों, फिर बात करते हैं इसकी। दोनों नोट कर लो। तुम्हारी बुक तो आधा अधूरा दे के छोड़ दी है, आगे कहीं दी है?
हो गया सर।
हम्म ठीक है, हो गया सबका। <clears throat> अब समझोगे मेरे साथ एक एक करके। <clears throat> देखो भाई यहाँ पे क्या केस हुआ था, टी और कॉफी का एग्जांपल लेते हैं। सर टी और कॉफी तुम लोग क्या बेचोगे बताओ? कॉफी महँगे दिखेंगे सर, तो ठीक है सर।
कॉफी।
जब टी की प्राइस बढ़ गई, टी की प्राइस क्या हुई? बढ़ गई। समझो टी की प्राइस बढ़ गई, तुम्हारी प्राइस नहीं बढ़ी, तुमको क्या लगेगा यार काम तो हम दोनों एक ही करते हैं, काम तो हम दोनों एक ही करते हैं, रिफ्रेशमेंट देते हैं, उसकी प्राइस बढ़ गई है तो हमको भी प्राइस क्या चाहिए अब? बढ़ी हुई चाहिए। कैसी चाहिए? बढ़ी हुई चाहिए। तुम अपनी सप्लाई क्या कर दोगे? कम कर देंगे। भाई जब इज्जत ही नहीं मिल रही है, प्राइस हमारा बढ़ ही नहीं रहा, हम सप्लाई को क्या करेंगे? गिरा देंगे। लेकिन सर दूसरा केस देखो, प्राइस ऑफ टी गिर गई, प्राइस ऑफ टी क्या हुई? गिर गई, लेकिन तुम्हारी प्राइस सेम है। सर चाय की प्राइस गिर गई और तुम्हारी प्राइस सेम है, तुमको लगेगा यार काम हम दोनों क्या करते हैं, एक ही करते हैं, रिफ्रेशमेंट ही देते हैं, लेकिन उसकी प्राइस गिर गई, अपनी प्राइस अभी सेम है, मतलब हमको औकात से ज्यादा मिल। दो दोस्त थे, सेम क्वालिफिकेशन, उसकी सैलरी कम हो गई, तुम्हारी सैलरी सेम है, क्या कहोगे भाई और करो, करते रहो, कोई भरोसा नहीं कब हमारी प्राइस भी गिर जाए, इसलिए सप्लाई क्या करोगे? बढ़ा दोगे। बोलो समझ में आया ये दोनों केसेस? पक्का ऑनलाइन वाला आपको समझ में आ रहा है? एक बार बताओ कमेंट करके। तुम लोग समझ में आ रहा है ना ये चीज? पक्का? कोई कंफ्यूजन है तो पूछो भाई कि ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्त वाला एग्जाम्पल याद रखना, ठीक।
इधर आ जाओ sir, price of complementary goods, मान के चलो मार्कर और इंक, मार्कर और इंक, सर इंक की प्राइस बढ़ गई, समझो इंक की प्राइस बढ़ गई, सर इंक की प्राइस बढ़ी है, कहीं ना कहीं तुम्हारे मन में आएगा कि आगे चल के सर मार्कर की भी प्राइस क्या हो सकती है, बढ़ सकती है, मार्कर की प्राइस क्या हो सकती है, बढ़ सकती है। सर इंक की प्राइस बढ़ी है तो यानी कि तुम इसकी मार्कर की भी सप्लाई क्या करोगे, बढ़ा दोगे, मार्कर की सप्लाई क्या करोगे, बढ़ा दोगे। समझ में आया? लेकिन सर <clears throat> इंक की प्राइस अगर गिर गई, इंक की प्राइस क्या हुई, गिर गई, अरे बोलो गिर गई, तो इसका मतलब सर हमको क्या लग रहा है भविष्य में इसकी भी ये प्राइस क्या हो सकती है, गिर सकती है, तो हम इसकी प्राइस को भी, इसकी सप्लाई को भी क्या करेंगे, घटा देंगे। क्या करेंगे, घटा देंगे। ऑनलाइन वालों समझ में आ रहा है, कमेंट करके बताओगे आप लोग ये कितना लगेगा यार हम लोग के बीच में। ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया ये पक्का? ओके, पेज नंबर बता दोगे यार एक बार,
Two hundred
two hundred, two hundred eighty one.
Eighty one.
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, number of firms in the industry. Yes sir, yes sir, yes sir, okay.
Yes sir, yes sir, yes.
Number three, <clears throat> ये तो आसान है यार, देखो number of firms, number of firms, बताओ भाई, नंबर ऑफ फर्म्स इंक्रीज हो गया तो सप्लाई क्या होगी, बढ़ जाएगी, और सर यही क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, तो हमारी सप्लाई क्या होगी, सप्लाई कम हो जाएगी।
बढ़ जाएगी। कम हो जाएगी।
नोट कर लो, नोट कर लो इसे। जो डिमांड सही से पढ़ा होगा ना उसके लिए कुछ है ही नहीं, सेम इंप्लीकेशन, सेम सारी चीजें, सेम सब कुछ है कि नहीं विकास? हाँ। अब देखो इसी चैप्टर में वो सप्लाई की इलास्टिसिटी भी दे दिया है, मूवमेंट भी दे दिया है, शिफ्ट भी दे दिया है, सब दे दिया है एक ही चैप्टर में। वाह,
बहुत ईमानदार।
जीएसटी, अच्छा इसमें जीएसटी भी दे दिया है, very good, very very good. कुछ है नहीं यार, जीएसटी पढ़ना थोड़ी, अकाउंटिंग में पढ़ चुके हो, और वो सब थोड़ी हम पढ़ाएँगे बैठ के। <coughs> हो गया ये नोटिंग? ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट क्या है बताओ? गोल ऑफ द फर्म। कोई समझाएगा गोल ऑफ द फर्म कैसे अफेक्ट करता है? कौन बताएगा? अरे बताओ। गोल, सर तुम्हारा गोल क्या है? प्रॉफिट। तुम्हारा गोल क्या है?
क्वांटिटी।
हाँ, क्वांटिटी, Growth.
Growth.
Growth, मैं बुक कौन सा वर्ड यूज किया फैंसी सा इसमें?
मैक्सिमाइज सेल्स, वही यूज कर लेते हैं ना, मैक्सिमाइज सेल्स या तो मार्केट पेनिट्रेशन, मैक्सिमाइज सेल्स या तो मार्केट पेनिट्रेशन। सर मार्केट में किसी तरह अपनी जगह बनाना, ये तुम लोग बहुत देखे होगे यार, जो नई दुकानें होती हैं दुनिया भर का डिस्काउंट ऑफर करती हैं, है कि नहीं?
क्या सर?
जो नई दुकानें होती हैं वो सर्वाइवल नहीं बेटा, सर्वाइवल को मान के चलती हैं यार कि हमको एक साल तो प्रॉफिट नहीं होने वाला है।
तो सर सर्वाइवल हो जाएगा ना।
सर्वाइवल के लिए अलग से फंड बना के आती हैं। तुम अगर किसी नई दुकान पे जाओ ना, मेडिकल स्टोर स्पेशली, देखो तुमको दुनिया भर के दिल फेंक डिस्काउंट देंगे, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, सात सौ आठ सौ का सामान हुआ चार सौ में दे के भेज देंगे, जाइए भैया। क्यों? उनको अपना मार्केट पेनिट्रेट करना, उनको कस्टमर बनाना है, कस्टमर एक्विजिशन कहते हैं। लाओ ये भी वर्ड ऐड कर दिया जाए भारी सा, कस्टमर
पहले मार्केट बनाना था
एक्विजिशन। अगर तुम भी कभी बिजनेस, बिजनेस करोगे ना तो शुरुआत में ही बिल्कुल एकदम एमआरपी सामान नहीं बेचोगे, तुम शुरुआत में उसको सस्ता ही दोगे, जिससे मार्केट कस्टमर बने तो, ठीक है। तो प्रॉफिट है सर, तो price higher, supply higher, price lower, supply lower, समझ में आया? और इसके लिए नीचे जाएगा ये, लग तो रहा है, अ, will supply even at lower prices, समझ में आया सर? अगर हमारा एम मैक्सिमाइजेशन ऑफ सेल्स है, मार्केट पेनिट्रेशन है या कस्टमर एक्विजिशन है, तो हम सप्लाई करेंगे इवन एट लोअर प्राइसेस, कम प्राइसेस भी हम सप्लाई करते रहेंगे। नोट कर लो इसे। ये सारे फैंसी से वर्ड आप लोग एग्जाम में यूज कर सकते हो, कोई समस्या नहीं है, टीचर देख के खुशी होंगे। हो गया,
नो सर।
लिख लो।
वो क्या लिखे हैं सर कस्टमर के बाद?
कहाँ पे? कस्टमर एक्विजिशन, कस्टमर को एक्वायर करना, to acquire customers,
उसके नीचे
will supply even at lower prices, come prices भी हम सप्लाई करते रहेंगे।
हो गया सर।
हो गया, वेरी गुड। इधर का पार्ट रब कर रहे हैं, इधर का सबका हो गया होगा।
इधर हो गया। ऑनलाइन वाला आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर चाहो तो। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर रब कर रहे हैं इसे। ठीक, अगला पॉइंट बताओ कि क्या है? अरे बोलो भाई, सोने लगे क्या तुम लोग इतने में ही? Price of factors of production, तो हम प्राइस ऑफ एफओपी लिख रहे हैं, प्राइस ऑफ एफओपी। आप लोग पूरा लिखोगे ना, कहोगे फॉप क्या है, नए टाइप की आइसक्रीम लग रही है। <clears throat> ऐसा नहीं। तो सर अगर price of factors of production increase हो रहा है तो सप्लाई क्या होगी? अरे बोलो, गिर जाएगी। क्या करेगी? गिर जाएगी। क्योंकि सर, क्योंकि अब हमको बनाने में खर्चे क्या लग रहे हैं? ज्यादा लग रहे हैं। क्या लग रहे हैं? ज्यादा लग रहे हैं। आज अगर ये डिक्रीज हो जाएगी तो हमारी सप्लाई क्या होगी? बढ़ जाएगी। सामान सस्ते में बन रहा है सर, ज्यादा बनाएँगे ज्यादा सप्लाई करेंगे। नोट कर लो इसे। कितना नोट करवा रहे हैं? ये इसलिए नोट करवा रहे हैं <clears throat> Abhijit कि बाद में तुमको अंदर का टेक्स्ट ना पढ़ना पड़े, बगल का चीज देखो, आगे बढ़ते चलो। ये शॉर्ट टर्म रिविजनरी नोट्स होते हैं यार, लास्ट टाइम काम आते हैं। अब एग्जाम के पहले इतनी मोटी बुक पढ़ोगे क्या बैठ के? नहीं, यही सब पढ़ोगे। एक सेकंड देखोगे, माइंड मैपिंग देखे आगे बढ़े तुरंत, टाइम थोड़ी रहता है इतना। हो गया सबका? जल्दी नोट करो, इसमें नोट क्या करना है? तुम लोगों को तो ये हेडिंग भी नहीं डालनी है, इतना समय पता नहीं क्या लेते हो। हो गया बाकी सबका? नहीं, लेकिन ये अच्छा है, जब लिखा करें तो समझ, सम, समझा करो। कई लोग होते हैं ना, जितना देर हम लिखेंगे ना कंपटीशन, जल्दी इधर झांकेंगे उधर झांकेंगे, लिख ले किसी तरह सर आपसे पढ़ लिख के बैठ जाए, बातें हो सके जिससे। क्यों वैभव? <laughs> ऐसा नहीं करना चाहिए, जब लिखें तो समझना चाहिए। हो गया ये? ओके, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी। हम सिर्फ टेक्नोलॉजी लिख रहे हैं। लो टेक्नोलॉजी, या पूरा लिख दें, टेक्नोलॉजी लिख दे रहे हैं सर। टेक्नोलॉजी सर कम हो गई है, ज्यादा हो गई है ना? ज्यादा हो गई टेक्नोलॉजी, ज्यादा हो गई सर। पहले दो कंप्यूटर थे, अब तीन कंप्यूटर हो गए हैं। ऐसा नहीं होता। टेक्नोलॉजी या तो इंप्रूव होती है, इंप्रूव होती है या तो ऑब्सोलीट हो जाती है, पुरानी हो जाती है सर। या तो इंप्रूव होगी तो हमारी सप्लाई क्या होगी? बढ़ जाएगी। ऑब्सोलीट होगी तो हमारी सप्लाई गिर जाएगी। नोट कर लो सर। टेक्नोलॉजी कम हो गई, ज़्यादा हो गई। हम लोग जब इलेवंथ में थे तो हमारे क्लास में बच्चा था, मास्टर साहब पूछे बताओ भाई टेक्नोलॉजी है तो कम हो गई ज़्यादा हो गई? कर हाँ सर कम हो गई ज़्यादा हो गई। कहे खड़े हो जाओ, बताओ कैसे? कर सर टेक्नोलॉजी ज़्यादा तब हो जाएगी जब तीन कंप्यूटर आ जाएँगे, टेक्नोलॉजी कम तब हो जाएगी खराब हो जाएगा। <laughs> ऐसा नहीं होता, या तो इंप्रूव होती है या तो ऑब्सोलीट होती है।
सर ऑब्सोलीट का मतलब ही खराब होता है।
ऑब्सोलीट मतलब पुराना, बेकार।
ठीक है।
हाँ अकाउंट्स में था ऑब्सोलीट।
हाँ हो गया ये।
Yes sir.
Okay, very good. Number seven, expected future price, इसी के ऊपर लिख लें क्या? ठीक है, एक्सपेक्टेड फ्यूचर प्राइस कोई बताना चाहेगा क्या ये बोल रहा है?
हाँ।
बताओ।
सर अगर फ्यूचर में उसका प्राइस अगर बढ़ने वाला हो तो उसे सप्लाई नहीं करेगा, घट जाएगी उसकी supply.
हाँ, Expected future price, very good Aman, expected future price. Sir expect, expectation क्या है? प्राइस will fall. Sir आगे चल के हमारा प्राइस गिर जाएगा, हम सप्लाई को क्या करेंगे? बढ़ा देंगे। भाई आज तो इस मार्केट का बीस रुपए मिल जा रहा है, आगे चल के अठारह रुपए मिलेगा, क्या कहेंगे? बेच के किनारे करो। Share market best example. Sir price जब गिर-, देखो जब प्राइस बढ़ती है ना तो हर आदमी खरीदता है शेयर्स को। ये देखो ये बहुत नॉर्मल चीज़ है और गल-, लोग यही गलती करते हैं, जब प्राइस बढ़ती है ना हर आदमी खरीदता है, खरीदो खरीदो और बढ़ेगा, और उसी समय प्राइस गिरने लगता है तो बेचने वाले ज़्यादा हो जाते हैं, खरीदने वाले कम हो जाते हैं। तो लोग क्या करते हैं, अब बेचो बेचो बेचो, गलती है। मार्केट जब गिरे, जब डाउन हो जाए तब शेयर्स खरीदने चाहिए, और मार्केट वापस बाउंस बैक करता है यार तो शेयर्स वापस बेच दो, प्रॉफिट होना ही होना है। अभी कुछ दिन पहले साढ़े तीन या चार परसेंट मार्केट गिरा था, शेयर मार्केट साढ़े तीन या चार परसेंट का डाउनफॉल आया था, सब लोग परेशान थे, बेचो बेचो बेचो, हम लोग खरीदे थे, और आज मार्केट इधर दो दिन से मार्केट बढ़ गया, बेच बाच के किनारे की, समझ रहे हो? तो ये तरीका होता है। खैर ये सप्लायर है भाई, ये तो हम लोग बात सामान की कर रहे हैं, तो प्राइस will fall तो सप्लाई राइज होगी, और प्राइस क्या एक्सपेक्टेशन है? प्राइस will rise, हमारी प्राइस क्या होगी? बढ़ेगी, तो सप्लाई will fall. समझ में आया? सोनार जो होते हैं ना सर, <clears throat> Diwali के सीजन के पहले अपना सोना निकालना कम कर देते हैं, बोलते हैं जो है रख, रखे रहो, अच्छा अच्छा पीस रखे रहो, क्यों? दिवाली टाइम प्राइस बढ़ती है और दिवाली टाइम वो अच्छे से बेच पाते हैं, महँगे में बेच पाते हैं, सेल भी अच्छी होती है, है कि नहीं है? तो उसी का एग्जाम्पल है, नोट कर लो इसे, नोट कर लो। बाप रे बाप, आज तो पूरी क्लास इसी में चली गई, सप्लाई फंक्शन में ही। और आखिरी पॉइंट क्या है? मोदी जी की पॉलिसी, मोदी जी की पॉलिसी। ठीक, देखो भाई दो स्थितियाँ आ सकती हैं, अभी ध्यान दोगे बोर्ड पे। सर सबसे पहले, अ, टैक्सेशन हमारा कम हो जाए और सब्सिडी हमको ज़्यादा मिले, टैक्सेशन या तो कम होगा या तो सब्सिडी ये <clears throat> ज़्यादा होगी, इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, दोनों एक साथ हो सकते हैं। समझ में आ रहा है? तो इस स्थिति में सर हमारा टैक्सेशन कम हो रहा है, हमारी सब्सिडी ज़्यादा हो रही है, हम सप्लाई क्या करेंगे, ज़्यादा करेंगे। भाई तुमको टैक्स कम लग रहा है तो बोलो अच्छी बात है कि नहीं है? बोलो तुमको सरकार बढ़ावा दे रही है दोस्तों, तो तुम सप्लाई को क्या करोगे, बढ़ा दोगे। ये दोनों और या एंड साथ में भी आ सकते हैं, इन दोनों में से ये दोनों स्थितियाँ साथ में भी आ सकती हैं कि अलग-अलग लिख लिया जाए। बताओ, टैक्सेशन को अलग कर लिया, सब्सिडी को अलग कर लिया जाए,
नहीं सर ठीक है।
ठीक है, पक्का बोलो भाई, आप लोग जैसा बोलोगे।
यस सर।
<clears throat> ठीक है, इधर आ जाओ। तो यानी कि सर और टैक्सेशन बढ़ गया सर, क्रिप्टो करेंसी, सब्सिडी क्या हो गई, कम हो गई सर, क्रिप्टो में तो है ही नहीं सब्सिडी। और या तो अकेले आ सकते हैं या तो साथ में आ सकते हैं दोनों। इस स्थिति में सर हम सप्लाई को क्या करेंगे, ड्रास्टिकली रिड्यूस कर देंगे, सप्लाई को बिल्कुल ही रिड्यूस कर देंगे। ऊपर लिख देंगे गवर्नमेंट पॉलिसी, नोट कर लो। ये सब आपके एग्जाम के पहले वन डे नोट्स हैं, पढ़ते जाइए, पूरी बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
पच्चीस एग्जाम ही है सर।
पच्चीस, इसी पच्चीस से कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, सिलेबस उसके पहले बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा और दो तीन क्लासेस आप लोग को वो डाउट भी दी जाएँगी, आप लोग आइए डाउट कीजिए। पच्चीस से है ना, कोई दिक्कत नहीं है, चल जाएगा सिलेबस। अठारह से है, बाप रे बाप, कौन सा स्कूल है,
स्प्रिंग।
बहुत जल्दी ले रहे हैं। कौन सी तारीख है आज, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी हम करवा देंगे, कुछ बचेगा नहीं तुम्हारा।
अरे स्प्रिंग
अच्छा बी एस भी सुनो दोस्तों, बी एस भी अब हम लोग थोड़ा रेगुलर बेसिस पे चलाएँगे पार्ट बी, ठीक है ना, जिससे तुम लोग एग्जाम के पहले वो भी हो सके। तो बी एस बी अब रेगुलर बेसिस पे चलेगा। जो चैप्टर्स बचे हैं उसमें कोई विशेष दम नहीं है, इंटरेस्टिंग बहुत है लेकिन चैप्टर्स आसान है, ठीक है ना। तो बी एस बी अब रेगुलर बेसिस पे हम कल या परसों से लेके आएँगे तुम लोग के लिए। नोट हो गया तो बताओ, हो गया?
हो गया सर।
और इसी के साथ हाँ ठीक है। <clears throat> अच्छा दोस्तों ये नोटिंग हो गई सबकी। अब मेरे साथ आओगे पेज नंबर 280 पे, पेज नंबर 280 पे, और पेज नंबर 280 पे सप्लाई ऑफ, अब ये सप्लाई फंक्शन देखो मेरे साथ, एस एक्स जो लिखा है that means supply of X. Supply of X क्या है, कोई एक्स कोई भी कमोडिटी है, एक्स मतलब कोई भी कमोडिटी। बोर्ड पे लिख के समझा दे क्या,
नहीं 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 नहीं।
तो सप्लाई ऑफ एक्स बराबर is the function of, is the function of price of X, यानी कि price of own price, own price of the commodity, price of R, price of R यानी कि price of related goods, price ये एन ऑफ एफ यानी कि number of firms, number of firms. अरे बोलो समझ में आ रहा है सर? उसके आगे जी, जी का मतलब क्या, गोल ऑफ द फर्म. उसके आगे क्या है, P F, price of factors of production. उसके बाद टी, स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी।
E X, expected future price of X, E X expected future price of X, और जीपी यानी कि गवर्नमेंट पॉलिसी।
Expected future price. X हाँ।
क्लियर हो गया? पक्का? कोई समस्या नहीं सर। तो इसी के साथ आज की क्लास को ओवर करते हैं। हाँ, आज का एक होमवर्क है जो नीचे दिया हुआ है, हॉट्स, इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार पढ़ के आओगे, ठीक है?
क्या करके आएँगे?
हॉट्स को पढ़ के आना, इसको कल हम लोग एक बार डिस्कस करेंगे, ठीक है? चलो आज के लिए इतना ही। That's all for today class, thank you. इसको ऑफ।